औरंगजेब की मृत्यु के बाद उसका पुत्र बहादुर शाह तथा पौत्र Jahandarshah कुछ दिन के लिए बादशाह हुए, किंतु कुछ ही दिन बाद औरंगजेब के एक प्रपौत्र farrukhsear ने Jahandarshah को मार डाला और स्वयं मुगलों के तख्त पर बैठ गया। उसने मुगलों के पुराने शत्रु Marwar नरेश अजीत सिंह को विवश किया कि वह अपनी Rajkumari Indrkunwari का विवाह farrukhsear से कर दे। महाराजा अजीत सिंह अपनी पुत्री का विवाह मुस्लिम बादशाह के साथ नहीं करना चाहता था, किंतु उसे परिस्थितियों के समक्ष घुटने टेकने पड़े। ईस्वी 1714 की सर्दियों में महाराजा अजीत सिंह ने Rajkumari Indrkunwari का डोला बादशाह के लिए भेज दिया। अंग्रेज अधिकारी जोनाथन स्कॉट ने इस विवाह का आंखों देखा हाल लिखा है। वह लिखता है, दुल्हन की तरफ से सारे कार्य अमीरुल उमरा ने किए और शादी ऐसी शानो शौकत और धूमधाम से हुई जैसी हिंदुस्तान के राजाओं के यहाँ पहले कभी नहीं देखी गई थी। शाही जुलूस में शानदार झंडे नजर आते थे। नगर की रोशनी सितारों की रोशनी को मात करती थी। छोटे बड़े सभी ने इस विवाह के जलसों में भाग लिया और सब आनंद से भरे नजर आते थे। बादशाह अमीरुल उमरा के महलों में गया, जहां शादी की रस्म अदा होने के बाद वह राजकुमारी को शाही शानो शौकत और गाजे बाजे के साथ आनंद से चिल्लाते हुए जनसमूह के बीच से अपने महल में चला गया। वंश भास्कर में लिखा है कि महाराजा ने स्वयं दिल्ली जाकर अपनी पुत्री का विवाह बादशाह से किया, किंतु यह बात सही जान नहीं पड़ती। महाराजा अजीत सिंह पहले से ही मुगलों का दुश्मन था, किंतु अब उसे मुगलों से दुश्मनी करने का नया कारण मिल गया था। वह बादशाह के प्राणों का प्यासा हो गया। उसने महाराव भीम सिंह हाड़ा, राजा गज सिंह नरवरी, जाट नेता चूड़ामन, कुतुबुल मुल्क, नजमुद्दीन अली खां, रौरत खां आदि कई प्रभावशाली व्यक्तियों के साथ मिलकर अपना एक शक्तिशाली गुट बना लिया। एक दिन महाराजा अजीत सिंह अपनी सेना लेकर लाल किले में घुस गया। महाराजा ने लाल किले में स्थित प्रत्येक महल तथा भवन में अपने सैनिकों को नियुक्त कर दिया। अन्य हिंदू राजाओं ने दीवानी और खानसामा के कमरों पर कब्जा कर लिया। उसी दिन दोपहर के समय तीस चालीस हजार मराठा सवारों के साथ हुसैन अली खान ने भी दिल्ली में प्रवेश किया। मराठा घुड़सवारों को बादशाह के महल के फाटकों तथा आसपास के मार्गों पर तैनात किया गया।
दोपहर के बाद कुतुब उल मुल्क बादशाह के समक्ष उपस्थित हुआ। बातों ही बातों में बादशाह तथा कुतुब उल मुल्क के बीच कहा सुनी हो गई। उसकी बातों से बादशाह आग बबूला हो गया। बादशाह की इतकाद खां से भी कहा सुनी हो गई। शीघ्र ही बादशाह को पता चल गया कि परिस्थितियाँ बेहद गंभीर हैं। बादशाह ने महाराजा अजीत सिंह को आदेश भिजवाया कि महल का यमुना की तरफ वाला पूर्वी भाग रक्षकों से रहित है, यदि हो सके तो अपने कुछ आदमी उधर भेज दो ताकि मैं यहाँ से बाहर निकलकर अन्यत्र चला जाऊँ। महाराजा अजीत सिंह ने बादशाह को उत्तर भिजवाया कि अब अवसर नहीं है। जब महाराजा अजीत सिंह से मदद नहीं मिली तो बादशाह ने मोहम्मद अमीन खां चिन बहादुर तथा जकरिया खां से सहायता मांगी। वे विशाल फौजों के साथ लाल किले में घुस गए तथा उन्होंने डेढ़ हजार मराठा सैनिकों और उनके अफसरों को मार डाला। इस पर महाराजा अजीत सिंह ने अपनी सेना को बादशाह के समर्थकों पर आक्रमण करने के आदेश दिए। अजीत सिंह की सेना ने मुस्लिम सेना में कसकर मार लगाई। बहुत से मुस्लिम सैनिक मारे गए और बहुत से जमुना पार धकेल दिए गए। बादशाह का पक्ष बिखर गया। इस प्रकार 17 फरवरी 1719 को Jodhpur के महाराजा अजीत सिंह ने सैयद बंधुओं की सहायता से दिल्ली के लाल किले पर अधिकार कर लिया। महाराजा ने लाल किले के दीवाने आम में अपना आवास बनाया तथा वहीं पर घंटों और शंख ध्वनियों के बीच हिंदू देवी देवताओं की पूजा की तथा तीन दिन तक लाल किले को अपने अधिकार में रखा। मुगल बादशाह farrukhsiyar भागकर जनाने में छिप गया और तीन दिन तक वहां से नहीं निकला। कुतुबुल मुल्क को फिर से बादशाह के पास भेजा गया। उसने बादशाह से निवेदन किया कि वह बाहर आकर नित्य की भांति दरबार करें, किंतु बादशाह बेगमों के महल से बाहर आने के लिए तैयार नहीं हुआ। हुसैन अली खान ने भी बादशाह को कई बार पत्र लिखकर भीतर भिजवाया, किंतु farrukhsiyar बाहर नहीं निकला। इस पर हिंदू राजाओं और मुस्लिम अमीरों ने बादशाह को गद्दी से उतारकर औरंगजेब के एक अन्य पौत्र शहजादे बेदार दिल को तख्त पर बैठाने का निश्चय किया। महाराजा अजीत सिंह ने अपने भंडारियों को शहजादे बेदार दिल को लाने के लिए भेजा।
महल की बेगमों ने समझा कि महाराजा के भंडारी बादशाह को गिरफ्तार करने के लिए आए हैं, इसलिए महल के द्वार बंद रखे गए और भंडारियों को भीतर नहीं घुसने दिया गया। तब महाराजा अजीत सिंह ने एक अन्य मुगल शहजादे रफ़ी उद्दरजात का हाथ पकड़कर उसे मुगलों के तख्त पर बैठा दिया। महाराजा अजीत सिंह के आदेश पर रफ़ी उद्दरजात ने हिंदुओं पर से जजिया उठा लिया तथा हिंदू तीर्थों को सब प्रकार की बाधाओं से मुक्त कर दिया। इसके बाद महाराजा के नेतृत्व में लगभग चार सौ व्यक्ति शाही महलों की ओर तेजी से बढ़े। मार्ग में हरम की औरतों ने शस्त्र लेकर उनका सामना किया, किंतु वे मार डाली गईं। बादशाह एक छोटे से कमरे में छिपा हुआ मिला। उसकी माता तथा पुत्रियों ने बादशाह की रक्षा करने का प्रयास किया, किंतु महाराजा के आदमी farrukhsear को नंगे सिर तथा नंगे पैरों घसीटते हुए, गालियां देते हुए एवं पीटते हुए बाहर निकाल लाए। कुतुबुल मुल्क के आदेश से farrukhsear की दोनों आंखें फोड़ दी गईं और कैद करके त्रिपोलिया दरवाजे के ऊपर रखा गया। शाही जनाने खाने एवं भंडार तथा वहां के आदमियों के पास जो भी सोना, चांदी, आभूषण, रत्न, तांबे के बर्तन, वस्त्र आदि थे, वे सब लूट लिए गए। दासियों और अन्य स्त्रियों तक पर अधिकार कर लिया गया। महाराजा अजीत सिंह की पुत्री भी बादशाह की बेगम के रूप में हरम में मौजूद थी। उसका सामान नहीं लूटा गया। कुछ दिन बाद farrukhsear का गला घोंटकर उसकी जान ले ली गई। महाराजा ने अपनी पुत्री की हिंदू रीति के अनुसार शुद्धि करवाई। उसने मुसलमानी पोशाक उतार कर फिर से हिंदू वेश धारण कर लिया। लाल किले के महलों में Rajkumari Indrkunwari की एक करोड़ रुपयों से भी अधिक की व्यक्तिगत संपत्ति थी। महाराजा ने Rajkumari Indrkunwari को उसके सामान के साथ Jodhpur भेज दिया। महाराजा के इस कार्य से कट्टर मुसलमानों को बहुत धक्का लगा और काजी ने यह फतवा जारी किया कि धर्म परिवर्तन किए हुए व्यक्ति को वापस देना मुसलमानी मजहब के खिलाफ है। सैयद अब्दुल्ला खां महाराजा अजीत सिंह को खुश रखना चाहता था, इसलिए उसने इन बातों पर ध्यान नहीं दिया। महाराजा की पुत्री के निर्वाह के लिए मुगल खजाने से अठारह हजार रुपया मासिक देना तय हुआ। अहमदाबाद के सूबेदार को शाही खजाने से यह राशि देते रहने का आदेश दिया गया। महाराजा अजीत सिंह द्वारा लाल किले की दीवारों के बीच खेला गया यह खूनी खेल आज भी इतिहास के पन्नों पर दर्ज है। मुगल बादशाह के खून से रंगे इतिहास के ये पन्ने आज भी महाराजा के साहस एवं पराक्रम की कहानी कहते हैं।